Hello friends, welcome back. Motivational technology में आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर Imran Saifi. दोस्तों, हमारे पास काफ़ी विद्यार्थियों की कमेंट आ रही है कि I S, I, I P S और पी सी एस कैसे बने। तो मैं उन बच्चों को, उन विद्यार्थियों को बताना चाहूँगा, I S, P C S एक बहुत बड़ी पोस्ट होती है, एक अधिकारी होता है जो हर बच्चे सपने देखते हैं कि मैं एक अधिकारी बनूं, लेकिन कुछ चुनिंदा बच्चे ही अधिकारी बन पाते हैं। सपने तो हर कोई देखता है, लेकिन साकार करने की उनके अंदर ताकत, उनके अंदर एक ताकत नहीं होती है। तो आज हम उन बच्चों को बता रहा हूँ जो बच्चे I S P C S बनना चाहते हैं। तो सबसे पहले हमें जो है अपना एक डिजायर चुनना है कि I S P C S बनने के लिए हमें रात दिन जागना होगा। जो हम अपनी एक्टिविटीज़ जो हम दिन में करते हैं उनको चेंज करना होगा, सही रूल्स हमें फॉलो करने हो गए। और सबसे पहले हमें अपनी जो स्टडी करनी है, हमें किस किन किताबों को हमें ज़्यादा पढ़ना होगा। तो I S P C S बनने के लिए सबसे पहले आप डेली का न्यूज़ पेपर लें। जो आपके डिस्ट्रिक्ट के अंदर न्यूज़पेपर होता है वो डेली पढ़े, उसके अंदर से मेन मेन पॉइंट इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़े जो आपको जो है जो डेली की डेली जो न्यूज़ आ रही है, न्यूज़ के अंदर से पॉइंट उठाए, उनकी नोट्स बनाए, उनको क्वेश्चन तैयार करें। दूसरी बात, आप उन सब्जेक्टों का सिलेक्शन करें जिन सब्जेक्टों को आपको पढ़ना है। सबसे पहले हिस्ट्री, इतिहास ले, इंग्लिश, और आपको को, कौन सी क्लास से सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं। आपको नाइन्थ क्लास से लेके ट्वेल्थ क्लास के आपको ऑल सब्जेक्ट आपको लेने हैं और उनको सही तरीके से आपको पढ़ना है। चाहे आप तैयारी करने का मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। आप जब भी I S P C S की अगर तैयारी करना चाहते हो, बनना चाहते हो, तो सबसे पहले आपको जैसे ही आपकी हाई स्कूल, अगर आ, आपके मन में है कि I S P C S बनना है, तो आपको इंटर से ही आपको तैयारी करनी पड़ेगी। चाहे वो C B S E board से हो, चाहे यूपी बोर्ड से हो। तो अगर C B S E boards की भी कुछ आपको यूपी बोर्ड की जो किताबें हैं उनको भी आपको पढ़नी होगी, और जो C B S E board की जो किताबें होती जो इंग्लिश मीडियम से होती है, आपको उन्हें भी अपनी उनको स्टडी में लाना है।
उसमें कोई भी सब्जेक्ट हो, आपका हिस्ट्री हो, चाहे आपकी हिंदी हो या कोई भी हो, तो आपको नियम कंटिन्यू नियम आपको बनाना है तो सारे सब्जेक्ट आपको लेने हैं I S P C बनने के लिए। और करंट में जो जीके आती है वो भी करंट में आप जीके लेते रहे। और हफ्ते के अंदर एक न्यूज़पेपर आता है जिसके अंदर जितने भी एग्ज़ाम होते हैं, हर महीने का एक न्यूज़ होता है जो बाज़ार में उपलब्ध होता है, वो आपको खरीद खरीदना है। और उसके अंदर जितने भी एग्ज़ाम होते हैं करंट के अंदर, वो उसके अंदर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। अब दूसरी बात आपको और बात बताना चाहूँगा, सबसे पहले अगर आपको I S P C S बनना है तो सबसे पहले आपको टाइम टाइम टेबल का जो शेड्यूल है वो बनाना पड़ेगा। उसके लिए आपको अगर आप रात को देर देरी से सोते हैं या सुबह में देरी से उठते हैं तो ये आपको दिनचर्या जो है आपकी खाने पीने की जो है वो सारी चीज़ें आपको चेंज करनी पड़ेगी। और स्टडी करने के लिए आपको हर जो टाइम टेबल है, हर घंटे एक सब्जेक्ट को एक घंटा दीजिए। आपको जो है पंद्रह से सोलह या सत्रह घंटे आपको दिन में चौबीस घंटे में से सोलह या सत्रह घंटे आपको स्टडी करनी है कंटिन्यू, अगर आपको I S या पी सी एस बनना है। रात का टाइम टेबल बना ले कि मुझे ग्यारह बजे सोना है और सुबह मॉर्निंग में आपको चार बजे करेक्ट उठना है। अगर आपको I S P C S बनना है तो चार बजे आपको उठना पड़ेगा, अपने जीवन में एक संघर्ष लाना पड़ेगा, जब भी आप एक अधिकारी, अच्छे अधिकारी बन पाओगे। अगर आप अपनी लाइफ में ये संघर्ष करते हो तो आप ज़रूर I S या I S P C S ज़रूर बनोगे। दूसरी बात, आपके समाज में जितनी भी एक्टिविटीज हो रही है उन पर आपको ध्यान रखना है। जितनी भी आपकी एक्टिविटीज हो रही है सारी चीज़ों पर आपको ध्यान रखना, हर चीज़ पर आपको फोकस रखना है और अपने खुद इस समाज के अंदर रह के कुछ क्वेश्चन तैयार करने हैं और उस क्वेश्चन के, उस क्वेश्चन को सॉल्यूशन करना है। क्योंकि आईएएस का जो ओहदा होता है बहुत बड़ा होता है। तो इस तरह से अपनी जो नाइन्थ की जो किताबें हैं, किताबें आप लीजिए, अच्छी तरीके से स्टडी कीजिए और ट्वेल्थ तक आप हिस्ट्री वगैरह जो भी है आपको पढ़े, मन से पढ़े और तैयारी करें I S P C S बनने के लिए और टाइम टेबल का ध्यान रहे। और जो भी विद्यार्थी सपने देख रहे हैं तो सबसे पहले आपको सपने जो है सोते हुए नहीं देखने चाहिए, जागते हुए सपने देखने चाहिए। जो जागते हुए सपने देखता है वो ही जीवन में सक्सेस होता है।
तो जाग, सोते हुए कभी सपने नहीं देखने, जागते हुए सपने देखना है। अगर आप माइंड के अंदर एक कल्पना, अपने दिमाग में एक पॉइंट फिट कर ले कि मुझे आईएएस बनना है, पीसीएस बनना है या आईएएस बनना है। सोते हुए, उठते हुए और हर टाइम जो भी आप एक्टिविटीज़ कर रहे हो, ये मन में होना चाहिए कि मुझे उससे रिलेटेड ही वर्क करना है। आप अगर खाना भी खा रहे हो तो खाना भी उस शेड्यूल के अंदर आपका आना चाहिए जो आपको तैयारी के हिसाब से आपको करना है। तो आप, मैं ये कहना चाहूँगा, किताबें आप ले लें, नाइन्थ हाई स्कूल की जितनी भी किताबें होती है वो किताबें ले लें, रिटर्न में उसको कंटिन्यू बनाए रखें, ज़्यादा से ज़्यादा याद करें। और एक सजेशन और देना चाहूँगा, आप जितने भी ओल्ड टीचर होते हैं या आपकी कोई रिटायर्ड टीचर होते हैं उनसे संबंध बनाए रखें, उनसे समय समय पे हफ्ते में संडे वाले दिन जाके उनसे बोले, मीटिंग रखें, उनसे कुछ सजेशन ले, कुछ पूछे, अपना जो सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड कुछ भी पूछे और अपनी एक नोट्स तैयार करें अच्छे तरीके से। और न्यूज़पेपर पढ़ना ना भूले डेली की डेली, उसमें से क्वेश्चन पुटअप करते रहे तो आप जीवन में ज़रूर I S P C S ज़रूर बन जाओगे। तो यही मैंने आपको इम्पोर्टेंट बनाई है, यही अगर आप जीवन में अपना शेड्यूल बना के रखते हो तो आप ज़रूर I S P C S ज़रूर बन पाओगे। और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर करें और कमेंट करें। और अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम है तो उसको सॉल्यूशन करने के लिए हम बैठे हुए हैं। आप जो भी आप कमेंट करोगे हम उसका तुरंत सॉल्यूशन करके आप तक सही वीडियो और अपनी सही विचार जो आपको जीवन में सक्सेस करे वो चीज़ हम आप तक लेके आते रहेगी। हमारी इस वीडियो से जुड़ने के लिए और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए सभी दर्शकों का मैं अपने तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ। और जितने भी हमारे नए फॉलोअर्स हैं, जितने भी हमारे नए नए मेंबर हैं, उनका भी तहे दिल से अपने चैनल पर स्वागत करता हूँ। और ज़रूर अपनी कमेंट ज़रूर दे हमें और सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद।